डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA six semester Hindi के सेकेंड पेपर के सिलेबस और most important topics and chapter के बारे में। तो वीडियो महत्वपूर्ण है, आपको जा, जानना और देखना जरूरी है कि क्या क्या प्रश्न परीक्षा में बनेंगे और कहां कहां से पूछे जाएंगे, पूरी जानकारी आपको जानना जरूरी है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पर देख लीजिए, वर्ष आपका तृतीय यानी कि थर्ड ईयर है। कौन सा वर्ष है? थर्ड ईयर यानी कि तृतीय वर्ष है। सेमेस्टर आपका सिक्स है और जो सब्जेक्ट है वो हिंदी है। जो प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है वो लोक साहित्य एवं लोक संस्कृत है और जो पेपर है वो सेकेंड पेपर है, ठीक है, यानी कि द्वितीय पेपर। आप लोगों को मालूम कि फिफ्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर में पर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे, तो हिंदी के भी दो होंगे। तो ये हिंदी का सेकेंड पेपर का सिलेबस और टॉपिक्स है, ठीक है। आपको ध्यान रखना है जितने भी प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे वो लोक साहित्य से जुड़े होंगे और दूसरा होंगे लोक संस्कृत से जुड़े। तो ध्यान रखना है लोक साहित्य और लोक संस्कृत से जुड़े क्वेश्चन होंगे, इसके अलावा अलग कहीं से कुछ भी नहीं आएगा। तो ध्यान से आपको इस पॉइंट को जरूर आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो चलिए कुछ जानते हैं इसके बारे में। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो हर सब्जेक्ट, चाहे वो हिंदी हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे सोशोलॉजी हो, चाहे फिर हिस्ट्री हो, चाहे पॉलिटिकल साइंस हो, हर सब्जेक्ट जो है वो आठ टॉपिक्स, आठ यूनिट या फिर आप बोल सकते हैं आठ चैप्टर, ठीक है। तो इन्हीं आठ चैप्टरों में या फिर आठ यूनिट में डिवाइड होता है। जैसे कि देखिए फर्स्ट यूनिट या टॉपिक या चैप्टर बोलिए, तीनों मत, तीनों का मतलब एक ही होता है, चाहे आप यूनिट बोलिए, चाहे टॉपिक्स बोलिए या फिर आप लोग चैप्टर बोलिए, ठीक है। तो इन्हीं चारों सॉरी आठ चैप्टर जुड़े क्वेश्चन आएंगे आपकी परीक्षा में, आठ यूनिट जुड़े क्वेश्चन आएंगे, ध्यान रखेंगे। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा और नीचे आपका छठवां, सातवां और आठवां भी दिया गया है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है, ओके। तो यहीं से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कुछ बेसिक चीज़ें होती हैं जिनको आपको जानना जरूरी होता है। तो जो फर्स्ट यूनिट में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे वो मिलेंगे लोक साहित्य से जुड़े, यानी लोक साहित्य का परिचय दीजिए, वो लोक साहित्य होता क्या है इसके बारे में बताइए, परिभाषा दीजिए, लोक साहित्य के क्षेत्र बताइए, लोक साहित्य के वर्गीकरण के बारे में बताइए, ठीक है। तो चलिए पहले फर्स्ट यूनिट से संबंधित कुछ परिचय जान लेते हैं, फिर सेकेंड यूनिट की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। फर्स्ट यूनिट में सबसे पहले यही कह रहा है कि भैया लोक साहित्य की परिभाषा बताइए। तो पहले लोक साहित्य की परिभाषा जानते हैं, फिर क्षेत्र जानेंगे, फिर वर्गीकरण जानेंगे, ठीक है। तो पहले परिभाषा की ओर चलते हैं। आप लोगों के समस्त मैंने एक सिंपल सी परिभाषा प्रस्तुत की है जो कि आपको ध्यान में रखना हमेशा आपके एग्जाम में काम आएगा, ओके। तो ये है लोक साहित्य की सिंपल सी परिभाषा और लोक साहित्य किसे कहते हैं, ऐसे भी प्रश्न का उत्तर इसी प्रकार लिखेंगे कि जो लोक साहित्य है इसका मतलब ये फिर अभिप्राय उस साहित्य से है जिसकी जो रचना है लोक करता है। कौन करता है? जिसकी रचना लोक करता है। लोक साहित्य उतना ही प्राचीन है, मतलब कि लोक साहित्य उतना ही पुराना है जितना मानव, यानी कि जितना इंसान, ठीक है, मानव। इसलिए उसमें जनजीवन के प्रत्येक अवस्था, यानी कि जनजीवन यानी जो आप जन मतलब आदमी होते हैं या फिर जो भी चीज़ें हों जिनके अंदर जो होता है, जिसको आप लोग बोलते हैं, जिसके अंदर जीव होता है, मतलब कि जिसके अंदर आप लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, इसके अंदर मतलब कि अभी जिंदा है, जो है, ठीक है, तो वही वाली बात। तो जनजीवन के प्रत्येक अवस्था, यानी कि वो आप बच्चे हैं, बच्चे हुए, फिर पाँच साल के हुए, फिर सात साल के हुए, फिर आठ साल के हुए, यानी कि बच्चे थे, फिर आप लोग यंग हुए, फिर ठीक है आप लोग बूढ़े हुए, यानी कि प्रत्येक अवस्था जो आपके जीवन की प्रत्येक अवस्था है, ठीक है, और प्रत्येक वर्ग है, यानी कि हर जो मतलब कि पूरे समाज में, फिर पूरे भारत में, ठीक है, या फिर अन्य भी देश को आप लोग कवर कर सकते हैं। ये भारत ही नहीं, सिर्फ पूरी दुनिया को लेकर कर चल सकते हैं, यानी कि पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं, ठीक है, उनकी कोई ना कोई उनकी अवस्थाएं हैं, प्रत्येक अवस्था, ठीक है, भाई बच्चे होते हैं, फिर जवान होते हैं, फिर बुढ़े होते हैं, और फिर तरह प्रत्येक वर्ग, यानी कि बहुत सारे वर्ग भी होते हैं, ठीक है, समाज में, और प्रत्येक समय यानी कि भाई कभी एक बजता है, कभी दो, फिर कभी तीन, यानी कि बहुत सा बहुत मतलब कि समय भी अलग-अलग होते हैं, ठीक है, टाइम भी बढ़ता घटता रहता है, ठीक है। और प्रकृति सभी कुछ समाहित है, यानी कि जो लोक साहित्य है इसमें सभी चीज़ें समाहित हैं। हर तरीके का इंसान, चाहे बूढ़ा चाहे बच्चा, हर तरीके की मतलब कि हर प्रकार के वर्ग और जितना भी समय होता है और प्रकृति, इन सभी को समाहित किया गया है लोक साहित्य के अंतर्गत। ध्यान रखेंगे इस पॉइंट को, ठीक है। साधारण जनता से संबंधित साहित्य को लोक साहित्य कहना चाहिए, यानी कि जो आम जनता होती है, साधारण जनता से संबंधित साहित्य जो होती है उसको हम लोक साहित्य कहेंगे या फिर लोक साहित्य कहना चाहिए। तो इस प्रकार सिंपल सी परिभाषा लिखेंगे लोक साहित्य के बारे में। आप डिटेल में बना बना के भी लिख सकते हैं। बेसिक परिचय आपको मिल गया है, आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है, ओके। अब ये हो गई लोक साहित्य की परिभाषा, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा लोक साहित्य के क्षेत्र के बारे में बताइए। तो चलिए लोक साहित्य का क्षेत्र देख लेते हैं। लोक साहित्य के क्षेत्र आप लोगों की समक्ष प्रस्तुत है, ध्यान सुनेंगे। लोक साहित्य के विषय क्षेत्र में लोक का संपूर्ण जीवन, ध्यान सुनेंगे, लोक का पूरा का पूरा संपूर्ण जीवन, ठीक है, उसकी लोक संस्कृति तथा लोक परंपराओं के साथ ही उसका आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक, पौराणिक, नैतिक तथा भाषा शास्त्रीय रूप समाविष्ट रहता है। अतः लोक की तरह ही लोक साहित्य का क्षेत्र विस्तार भी बहुत व्यापक है, यानी कि लोक साहित्य का जो क्षेत्र है वो बहुत बड़ा है और इसका जो विस्तार है बहुत दूर दूर तक है, ठीक है। इसका जो विस्तार भी बहुत व्यापक, बहुत बड़ा है और ज्ञान की अन्य अंतरानुशासनिक शाखाओं से उसका गहरा संबंध है। मतलब कि हर ज्ञान की उन शाखाओं से, ज्ञान के जितने भी क्षेत्र हैं उन सभी से ये कहीं ना कहीं से जुड़ा हुआ है या इसका बहुत ही घनिष्ठ संबंध है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे लोक साहित्य के क्षेत्र के बारे में, ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार लिखेंगे लोक साहित्य के क्षेत्र के बारे में, ठीक है। समझ में आ गया, बेसिक परिचय है कौन। एक दो बार अगर आप इसको पढ़ लेंगे, मैं एक नहीं बोलूँगा कि मैंने एक बार बता दिया आपको तुरंत तो तुरंत समझ में आ गया, ठीक है। और ये नहीं कि आपने एक बार पढ़ लिया अभी आपको समझ में आ गया। अगर जो जो मैंने आपको बताया पॉइंट अभी, इसको दो तीन बार देखेंगे और ये जो प्रश्न का आंसर लिखा है इसको दो तीन बार पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। एक बार करने से कुछ भी नहीं होता, ये आपको मालूम पड़ता है, आपको भी अच्छे से पता है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि जो आप बी ए, मान लीजिए जो बी ए सिक्स सेमेस्टर की आप हिंदी की परीक्षा देने जा रहे हैं, अगर आपको पूरा सिलेबस एक ही दिन में समझ में आ जाए, एक ही दिन में पढ़ ले, तो आपको जो छः महीने तैयारी करने के लिए दिए जाते हैं वो किस लिए, आप एक ही दिन में पढ़ के पास हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसलिए छः महीने टाइम दिया जाता है तो उसको बार बार रिवीज पढ़ें, बार बार रिवीजन हो, बार बार उसी को पढ़ते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए और आपके दिमाग में बस जाए, इसलिए। तो इस इसी तरह ये भी हमारी बात है कि जिस भी प्रश्न का उत्तर पढ़ेंगे, एक दो बार पढ़ेंगे, तीन बार पढ़ेंगे, किसी न किसी बार आपके दिमाग में कुछ ना कुछ पॉइंट आ ही जाएंगे, ठीक है। तो ये होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब लोक साहित्य का क्षेत्र हो गया, अब आ जाएंगे हम वर्गीकरण की ओर। अब लोक साहित्य के वर्गीकरण के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। ऐसा भी प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है कि लोक साहित्य के कितने भाग हैं या फिर लोक साहित्य का वर्गीकरण कीजिए, तो दोनों का मतलब एक ही है। तो सिंपल सा लिखेंगे, लोक साहित्य के मुख्यतः चार भेद कहे जाते हैं या फिर चार भागों में बांटा गया है। पहला है लोकगीत, दूसरा है लोकगाथा, ठीक है, और तीसरा है लोक कथा, और नंबर चार पे है लोकनाट्य, ठीक है। ये चार प्रमुख वर्गीकरण मतलब चार प्रमुख भागों में डिवाइड किया गया है या फिर वर्गीकृत किया गया है लोक साहित्य, जिनको आपको ध्यान रखना है। और लोकगीत, लोक गाथा, लोक कथा, लोक नाट्य, ठीक है, यह चार हैं जिनको ध्यान रखना। लोकगीत किसे कहते हैं इसका भी परिभाषा तैयार कर लेना, लोक गाथा के बारे में भी तैयार कर लेना, लोक कथा के बारे में भी तैयार कर लेना, लोक नाट्य के बारे में थोड़ा परिचय तैयार कर लेना, ताकि इनसे संबंधित कोई प्रश्न बने तो उसका उत्तर आप आसानी से दे पाएँ, ठीक है। तो ये हो गया आपका लोक साहित्य के वर्गीकरण और लोक साहित्य के भाग, ठीक है, ओके। फर्स्ट यूनिट से संबंधित जो भी क्वेश्चन बन सकते थे उसको प्रस्तुत किया, प्लस उसका आंसर भी प्रस्तुत किया। अब हम आ जाएंगे सेकेंड यूनिट की ओर। सेकेंड यूनिट में लोक साहित्य और शिष्ट साहित्य के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, यानी कि पहले तो आपको लोक साहित्य की परिभाषा तैयार करना पड़ेगा, फिर लोक सॉरी लोक साहित्य की परिभाषा तैयार करना पड़ेगा, फिर आपको शिष्ट साहित्य की परिभाषा तैयार करना पड़ेगा, लोक साहित्य और शिष्ट साहित्य में संबंध तैयार करना पड़ेगा, लोक साहित्य और शिष्ट साहित्य में अंतर तैयार करना पड़ेगा। लोक साहित्य और शिष्ट साहित्य जो एक दूसरे से किस प्रकार भिन्न है इसके बारे में तैयार करना पड़ेगा। तो इस तरीके के विभिन्न प्रकार के प्रश्न लोक साहित्य और शिष्ट साहित्य से संबंधित बनेंगे, जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया, तो इनको ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए लोक साहित्य और शिष्ट साहित्य के बारे में थोड़ा परिचय, बेसिक सा परिचय ले लेते हैं थोड़ी सी, ठीक है, ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए, ठीक है, एकदम सिंपल भाषा में। आपको आपकी परीक्षा में ऐसा प्रश्न देखने को मिल सकता है कि लोक साहित्य और शिष्ट साहित्य में अंतर बताइए, या फिर अंतर की जगह संबंध भी हो सकता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो अंतर पूछ रहा तो एक दे देंगे इसका सिंपल सा उत्तर कि शिष्ट साहित्य में बतौर लेखक, जो लेखक होता है व्यक्ति प्रमुख होता है, मतलब जो शिष्ट साहित्य होता है इसमें बतौर लेखक जो होता है, जो लिखता है वो व्यक्ति प्रमुख होता है, यानी कि वही मेन होता है। जबकि लोक साहित्य में, लोक साहित्य में व्यापक समूह लेखन का कार्य करता है, मतलब कि इसमें समूह, मतलब समूह में कोई लेखन का कार्य किए जाते हैं, ठीक है, और इसमें कोई एक व्यक्ति होता है वही लिखता है, वही प्रमुख होता है, और इसमें कई लोगों का समूह होता है, ठीक है, यानी कि समूह लेखन, लेखन का कार्य करता है कौन, लोक साहित्य। तो ये एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस है, बहुत ही बड़ा अंतर है। इसी प्रकार आपको डिफरेंस भी तैयार करना पड़ेगा, ठीक है, आने वाले दिनों में कवर कराएंगे। एक सिंपल सा डिफरेंस और बेसिक सा आंसर है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, पक्का फंसेगा एग्जाम में। इसी प्रकार आपको परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलेंगे, ठीक है। हमने फर्स्ट यूनिट कवर कर लिया, सेकेंड यूनिट पे जो क्वेश्चन बन सकते थे उनको बता दिया। अब थर्ड यूनिट पे आ जाएंगे। थर्ड यूनिट में आपको लोक साहित्य, लोक संस्कृति एवं राष्ट्रीय एकता से संबंधित क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिनको हम आने वाले दिनों में वीडियो में जो हमारी आएगी उसमें कवर करेंगे। कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं थर्ड यूनिट से, ठीक है, और कौन-कौन से क्वेश्चन आने की उम्मीद है और उसके आंसर सहित हम आप लोगों के समक्ष जल्दी प्रस्तुत करेंगे। वीडियो जल्द ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए हम ज़्यादा मतलब कि यूनिट या फिर ज़्यादा चैप्टर कवर नहीं कर रहे हैं, ठीक है, थोड़े थोड़े कर रहे हैं ताकि आप आसानी से समझ सकें और धीरे धीरे आप एग्जाम की तैयारी कर सकें, ठीक है। बाकी second fourth unit, sorry third और फोर्थ नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे, ठीक है। ओके, दो यूनिट तो आपको अच्छे समझ में आ गई होंगी आई होप, ठीक है। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आपका अपना ही चैनल है। और एक दो बार अगर वीडियो देखेंगे, एक दो बार समझेंगे तभी आपको समझ में आएगा, एक बार में नहीं आएगा, ये मैं फिर से बोल रहा हूँ। एक दो बार वीडियो जरूर देखेंगे, दो बार कम से कम, ठीक है, तीन बार, ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।